नमस्कार बहुत स्वागत है देख रहे हैं जोति शुजराहट के आपके साथ मैं हूँ आपका एश्टो फेंट संतोशी और जानकारी एक खास देदे हम आप हमसे तुमारे फेस्बुक पेज आज एश्टो फेंट संतोशी इसी नाम से हमारा फेस्बुक पेज है इस पर आप को फीज देने में दिक्कत है तो आप 10 बच कर 30 पर हमारे एश्ट्रो फेंट संतों संतों सी फेस्बुक पेज पर आना ना भूलिएगा आज की बात हनुमान चालिसा की एक विशेश चौपाई के साथ बजरंग बली को प्रणाम करते हैं सबसे पहले हनुमत बाबा को प्रणाम करते हैं उनके चरणों में सादर नमन करते हैं और एक बार भगवान बजरंग बली का हम लोग ध्यान करके एक उनके विशे में चौपाई विशेश जबते हैं लाल देह लाली लसें अरुधर लाल लंगूर वज्च्र देह दानों दलन जै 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 कपिसूर पवन तने संकट हरन मंगल मूरत रूप राम लखन सीता सहित हिर्दै बसं हूं सुर्भूप स्यावर राम चंद्र की जै पवन सुत रूमान की जै बजरंग बली की जै हनुमान चालिसा तोसी दास दौरा रचित एक विशेश चालिस पंक्तियों का विशेश अरचना वंदना जिसमें हम एक देव विशेश के गुणों का बखान करके उन्हें प्रशन करते हैं और उनसे सुगमता पूर्वक आशिरवात प्राप्त करते हैं अवधी भाषा हमारे पैत्रिक भाषा हमारे पैत्रिक छेत्र की भाषा अवध छेत्र की भाषा अजोद्या धाम की भाषा अवधी भाषा में रचित हनुमान चालिसा का पाठ तौर्शी दास सदा हरिचेरा की जहुनात हरदय महडेरा आज हम एक चौपाई की बात करेंगे जिससे तांत्रिक क्रियाएं और किया धरा आप पर खुल जाएगा अक्सर हम सब के जीवन में कुछ तंत्र का प्रभाव पढ़ जाता है भोग हमारा होता है माध्यम कोई बन जाता है माध्यम कोई निमित बन जाता है कभी हम किसी के साथ physical involvement करके तंत्र क्रिया के शिकार में आ जाते हैं कभी कोई हम पर जादू टोना टुटका कर देता है आप कहेंगे क्या होता है मैं कहूंगा हाँ 100% होता है तंत्र क्रिया का प्रभाव सत्थ प्रतिशत होता है और हर कीमत पे होता है इस्त्रियां चुकी चंद्रशुकर से प्रभावी होती है तो इस्त्रियों पर लड़कियों पर जल्दी होता है जादा होता है बनस्पत पुरुष और लड़कों के क्योंकि पुरुष और लड़के सूर्य और मंगल के प्रभाव छेत्र में आते है तो आज हम बजरंग बली के एक खास चौपाई का जाप आपको बताएंगे जब बजरंग बली का वो खास प्रियोग करके आप बड़े बड़े तंत्र और तंत्रिक क्रियाओं के बाधाओं से मुक्ति का मार प्रशस्त करेंगे और आसान बनाएंगे उस खास चौपाई का प्रियोग कैसे करना हम बताएंगे लेकिन पहले तंत्रिक क्रियाओं का प्रभाव मैं बता देता हूँ अगर किसी लड़की किसी महिला की कुंडले में सौम्य ग्रह की दशा चल रही हो जैसे चंद्रमा, बुध, ब्रहश्पति, अथवा, शुक्र की तो ऐसी इस्त्रि ऐसी लड़की तंत्र क्रिया उपरी प्रभाव किया धरा के चपेट में जल्दी आ जाती है सौम्य ग्रह का प्रभाव महादशानाथ के रूप में हो अगर कोई सौम्य ग्रह के लगन में जन्मली है लड़की या इस्तरी तो वह भी जल्दी प्रभावित होने के कटेगरी में आ जाती है जैसे बिशब लगन तुला लगन मिथुन लगन कन्या लगन करक लगन धनु लगन मीन लगन ये लगन जो सौम्य ग्रह के लगन है इन लगनों में अगर कोई कन्या जन्मली है तो वह प्रभाव में आ जाती है इस प्रकार के दोशों के अगर किसी कन्या, किसी लड़की या महिला का लगन 0 डिगरी का है, 0-5 का या 25-30 डिगरी का तो उस पर भी इसका प्रभाव जल्दी होता है अगर आपका लगन स्वामी या चंदर राशी का स्वामी राहु के प्रभाव में आता है या छठे आठवे बारहमे के स्वामी के प्रभाव में आता है तो भी आप पर इस प्रकार के प्रभाव की इस्थती जल्दी आ जाती है शिग्रता से आ जाती है अब हम आपको प्रियो वक नोट कर लीजेगा एक त्रिकोन ट्राइंगल लाल कपड़ा साइज अपाउन यू एक रुमाल को भी आप तीन कोनों में मतलब रुमाल ले लिए चोकोर होता है उसको दो कोनों को ऐसे कार दीजे ट्राइंगल लाल कपड़ा लेना है और इसके बाद एक मिट्टी के बरतन में मिट्टी भी मंगल का प्रभाव भूमे पुत्र मंगल मिट्टी एक मिट्टी के किसी छोटे से दिये में औरंज कलर वारा सिंदूर और शुद्ध देसी घी डाल कर सिंदूर को गीला कर लीजे और इस अंगुली से रिंग फिंगर मंगल वाली अंगुली से चौपाई लिखिए हनुमान चालीसा पाठ करे जो कोई छोटा ही बंध महासुख होई लिखा क्या है यह सत बार पाठ करे जो कोई तो सत बार को जगह पर मैंने हनुमान चालीसा कर दिया है सौ बार हनुमान चालीसा मैंने चार से साड़े चार घंटा लगता है हमने कई बार किया है तो सौ बार संभो कहां है पता यह चार घंटा कौन दे पाएगा उस भाव से तो उसकी जगह हमने चेंज किया हनुमान चालीसा पाठ करे जो कोई छूट ही बंध महासुख होई यह आप लाइन इस अंगुली से औरंज सिंदूर को देशी घी से मिट्टी के बरतन में घोल कर इस अंगुली से उस ट्राइंगल वाले कपड़े पर लिख दीजे दो लाइनों में हनुमान चालीसा पाठ करे जो कोई छूट ही बंध महासुख होई और इसे जहां आपने लिखा ट्राइंगल इस ट्राइंगल कपड़े को किसी परात में थाली में रख दीजे और उसी पर एक दिया जला दीजे चमेली के तेल का इसी ट्राइंगल पर रख दीजे दीआ जलाकर घर के दक्षुण दिसा में रख दीजे और दीए को अपने आप शान्त होने दीजे दीआ शान्त हो जाए दीआ को उठाकर अपना जहां अपना आप लोग सिराते हों सिरा दीजेगा और ट्राइंगल को तह करके शाम के समय में कभी भी दिन ढलने के बाद शाम के समय में कभी भी हनुमान मंदिर में चड़ा आईए अब पंडी जी अगर वहाँ ले लेते हैं हाथ से चरणों में बजरंग बली के रख देते हैं तो वेलन गुन नहीं रखते हैं तो मंदिर कैंपस में कहीं पर भी इसे आप रख दीजेगा आपको कुछ नहीं करना बस कहीं छोड़ दीजे काम बन गया इसे आप मंगलवार या शनिवार हपते में दो दिन कभी भी करें हर अवस्था में इस तरिया माताएं बहने कर सकती हैं छुआ धाल छूट है कभी भी करें कोई दिक्कत नहीं कभी भी कर सकते हैं करते ही तत छण आपको इसका लाब दिखेगा बिंदास लाब दिखेगा परम पावन लाब दिखेगा और आप हर तरह से ऐसे बंधनों से मुक्ति प्राप्त करेंगे इस प्रियोग को आप रिपीट कर सकते हैं अल्टरनेट वीक के बाद जैसे एक सब्ताह आपने शनिवार को कर दिया तो अगला शनिवार छोड़के फिर कर दीजिए जब तक लाभ ना दिख जाए बस बहुत बहुत आभार आप लोग का प्यार बनाये रखिएगा बारे से सोलह बसंत पंचमी महानुष्ठान के विशे में जानकारी लीजिए अगर आपके घर में पढ़ने वाले बच्चे हैं हमें उमत दीजेगा आप प्रशन रहें नमस्कार श्रीकिष्णा जैसीरे रादे